Confederation of S T S C B C organisation ने सामाजिक और शैक्षिक पिछड़ा वर्ग आयोग के गठन के केंद्र सरकार के इस फैसले का स्वागत किया है और कहा है कि इससे आरक्षण की मांग करने वाली जातियों को लाभ होगा। इस समय मेरे साथ हैं इस संस्था के अध्यक्ष कर्मवीर, इनसे जानते हैं कि इस फैसले से कैसे लाभ होगा।
कल माननीय प्रधानमंत्री जी ने और उनकी कैबिनेट ने मैं पिछड़ा राष्ट्रीय आयोग का गठन इस बात के लिए किया कि जो पिछड़ी जाति के लोग हैं उनको ओबीसी के कोटे में आरक्षण दिया जाए। और उस जो आयोग जो बनाया है भारत सरकार ने, उसका हम स्वागत करते हैं कि कोई भी जाति जब पिछड़ा घोषित करनी है तो उसके लिए मापदंड है, जैसे शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को जो आरक्षण का प्रावधान किया गया था पूना पैक्ट के तहत, और जो है भारत के संविधान में जो उनको आरक्षण दिया गया वो इस बात पे दिया गया था जो लोग सामाजिक और शैक्षणिक आधार पर पिछड़े हुए हैं उनको आरक्षण का लाभ दिया गया था। और पिछड़े वर्गों में भी वो मापदंड होना चाहिए। आरक्षण कभी लाठी और गोली के कारण नहीं मिलता। आरक्षण का ये जो है देने के लिए भारत के संविधान में क्लियर शब्दों में लिखा गया है कि आरक्षण केवल उन्हीं जातियों को मिलना चाहिए जो सामाजिक और शैक्षणिक आधार पर हों। तो भारत सरकार ने, भारत सरकार की कैबिनेट ने एक अच्छा कदम उठाया है कि आयोग गठित गठन किया है। इसमें दूध और दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
कर्मवीर जी, जो जाट समुदाय अपनी मांगों को लेकर काफ़ी लंबे समय से धरने प्रदर्शन पर बैठा था, उसके बाद सरकार से समझौता भी हो गया, क्या लगता है कि अब उनका आरक्षण के लिए रास्ता खुल गया है?
हाँ, नहीं, जो अगर उसमें सामाजिक और शैक्षणिक आधार पर वो पिछड़े हुए हैं, जो आयोग बना है उसके जो कर्मचारी अधिकारी इस बात के आंकड़े लेंगे कि भी जो है ना कौन लोग जो है ना सामाजिक आधार पर जो है ना उनके साथ प्रताड़ित है, छुआछूत है, भेदभाव है, जैसे शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के साथ होता आया।
कर्मवीर जी, क्या आपको लगता है कि जो जाट समुदाय है सामाजिक और शैक्षणिक तौर पर पिछड़ा हुआ है?
हरियाणा में तो मुझे लगता नहीं, लेकिन ठीक है कि अगर वो है तो अब उनके सामने अपने जो है ना आंकड़े प्रस्तुत करे और जो है ना अगर वो आंकड़े प्रस्तुत करने में वो कामयाब रहते हैं दोनों आधार पर, सामाजिक और शैक्षणिक आधार पर अगर वो पिछड़े हुए हैं तो आरक्षण दे दिया जाए।
ये थे मेरे साथ confederation of S C S T B C organisation के अध्यक्ष कर्मवीर। इनका कहना है कि केंद्र सरकार ने सामाजिक और शैक्षिक पिछड़ा वर्ग आयोग के गठन की जो मंजूरी दी है उसका वो स्वागत करते हैं। इसके साथ साथ इन्होंने ये भी स्पष्ट कर दिया है कि अगर जाट समुदाय सामाजिक और शैक्षिक तौर पर पिछड़ा हुआ है तो वो अपने आंकड़े पेश करके आरक्षण ले सकता है। कैमरामैन संजय के साथ अनिल कुमार, टोटल न्यूज, चंडीगढ़।